नागिन 2 के आक्टर करन सिंग बोरा के फैंस के लिए एक बुरी खबर है जीहान, टीवी सीडल नागिन 2 में रॉकी का किरदार निभाने वाले आक्टर करन सिंग बोरा एक हाथ से के शिकार हुए है अब आपको बता दें कि करन एक कार एक्सिटेंट से बाल बाल बचे हैं गुजरात के भुज़ जा रहे थे करनवीर के साथ उनकी बेहन शिवांगी बोरा और कोस्टार प्रिया बैनर जी भी मौजूद थी हाला कि फैंस के लिए गराहत की बात ये है कि वो पूरी तरह से खत्रे से बाहर है और उन्हें बस थोड़ी चोटे लगी है करन ने अपने फैंस को अपने ठीक होने की ख़बर सोशल मीडिया के थ्रू दी है उन्होंने कहा करन वीर ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर करके उनके फैंस को बताया कि अब ख़बराने की कोई बात नहीं है और प्यार के लिए धन्यवाद किया यह तक तक टे लागे तोबराने तो और बाते वीडियों की कि आरहे हैं बगाने की उस्टाग र्पूटा है तक यह सं थी तुदागाद मेरे विजिए इकहरा है जैस बस्ताग जालों मेरे जब एलिए का व्वरवैं, यह को कर दोदिए ईन्वाद टरूंट लेकिन करन के साथ साथ नागिन 2 में रॉकी के कजन ब्रदर का रोल करने वाले अक्टर आरन पंडित के साथ भी सेट पर बड़ा हाथसा हो गया आरन के हाथ में चोट लगने के बाद उन्हें फोरण हॉस्पिटल ले जाया गया उन्होंने हाथ पर लगी चोट की फोटो इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हुए लिखा है नागिन 2 के सेट पर एक सीक्वन्स की शूटिंग के दौरान मेरे साथ ये हाथसा हो गया आरन को चोट की वज़़ से 18 स्टिचिज आए हैं हाला कि इसके वावजूद उन्होंने कहा मैं खुद को मजबूत फील कर रहा हूँ उमीद है जल्द ठीक हो जाओंगा बता दें कि इससे पहले आरन पंडित ने देहलीज और ना आना इस देश लाडो जैसे सीरियल में काम किया है झाल